सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS BSC NURSING का आपका जो मेरिट लिस्ट आएगी नेक्स्ट ईयर भी वो सेम प्रोसीजर से ही आएगी। लाइक फिफ्टी परसेंट आपके यू आर में आपके पास होनी चाहिए, ओबीसी में आपका फोर्टी फाइव, एस सी और एस टी में फोर्टी। तो आई थिंक नेक्स्ट ईयर भी प्रोसेस सेम ही रहेगा। तो अगर आप देखोगे इस बार फर्स्ट राउंड में अगर आप देखोगे तो यू आर को नाइन ट्वेल्व तक मिला था, ओबीसी को वन टू नाइन एट तक, एस सी एस टी को टू सेवन सिक्स वन और टू सिक्स एट फोर तक मिला था। E W S O B C में लाइक उतना फ़र्क नहीं है। ई डब्ल्यू एस फिर सेकेंड थर्ड ओपन राउंड में जाके आपका यू आर के बराबर ही मान दिया जाता है, बट इस बार भी ई कैटेगरी है तो आपका फ़ायदा है। अगर आप देखोगे कि नेक्स्ट राउंड में आपका क्या हुआ था, नाइन ट्वेल्व से वो डायरेक्ट आपका कहाँ पे गया था, वन टू फाइव ज़ीरो पे गया था, मतलब एक हज़ार दो सौ पचास रैंक तक के बच्चों को मिला था आपका यू आर में। और नेम उन्हीं के होंगे लिस्ट में जिनके पचास नंबर के आसपास होंगे, पचास नंबर हमारे fifteen point fifty point one percentage ऐसे करके, मतलब ऊपर ही होने चाहिए। ओबीसी में भी उनके ही होंगे जिनके फोर्टी फाइव से ऊपर हैं। ओबीसी में कितना चला गया था आपका, बारह सौ से वो सीधा सोलह सौ गया था। लाइक आप देख सकते हो कितनी सीटें हैं, सीटें थी इस बार ज़्यादा इस वजह से। और नेक्स्ट आपका एससी में कितना गया था, टू सेवन सिक्स वन से आपका two seven three four, I think ये कम हो गया था। क्यों? क्योंकि उन्होंने चॉइस अच्छे से नहीं भरी थी। उसके बाद आपका एसटी में देखोगे तो आपका टू सिक्स एट फोर था, नेक्स्ट राउंड में टू सिक्स वन एट हो गया था। सेकेंड राउंड की बात करें तो ये आपका सेकेंड राउंड है, two six one eight, two seven three four. क्यों हो गया होगा ऐसा? क्योंकि उन्होंने आपका चॉइस सही से फिल नहीं करी होगी। उसके बाद बात करते हैं तो आपको नेक्स्ट ईयर जो ओपन राउंड देखने को मिल रहा है यहाँ पे आपका ये बीएससी ऑनर्स का ही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि two one two five zero से वन थ्री सिक्स एट तक गया है। वन थ्री सिक्स एट जो आपका यू आर का यहाँ पे एम्स बिलासपुर मिला है, इनका फिफ्टी परसेंट से ऊपर होगा तभी इनको एम्स बिलासपुर मिला है। ओपन राउंड में भी वही पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके फिफ्टी परसेंट से ऊपर होंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट ईयर के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो सही से करना ताकि आपके फिफ्टी परसेंट से ऊपर आए। अगर आप यू आर से हो, ओबीसी में forty five, S C S T में फोर्टी, ई डब्ल्यू एस में भी आपके फोर्टी फाइव से अबव ही हो, सॉरी ई डब्ल्यू एस भी आपका यू आर जैसा फिफ्टी परसेंट में होगा। लास्ट में यहाँ पे एस सी को नहीं मिला है क्योंकि एस सी की जितने भी परसेंटेज वाले बच्चे थे, मतलब जितनी परसेंटेज आपकी चाहिए थी उतने बच्चों को मिल चुका है पहले ही। अगर नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे आपका जब ओपन राउंड की सीट पोजीशन आई थी, इसमें आप देख सकते हो कि एससी की पीडब्ल्यूडी की जो सीटें थी वो आपकी बची हुई थी और सिक्सटी टू सीटें आपकी किसकी बची हुई थी, एससी की बची, एसटी की बची हुई थी और मिली किसी को नहीं है अभी। तो ये सीटें कहाँ चली गई होंगी, ये सीटें यूआर में चली गई होंगी। उसके बाद अगर स्ट्रेट राउंड होता है तो जो इन्होंने ओपन राउंड में पार्टिसिपेट करा था वही स्ट्रेट राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
एंड जो आपके सिक्सटी फोर सीटें यू आर की मिली हैं, पर सीटें आपकी बहुत सारा बची थी सॉरी। तो अगर आप देखोगे लिस्ट उसके अकॉर्डिंग तो ये लिस्ट उसके सामने कुछ भी नहीं है, ये बहुत कम आप बच्चों को मिला है अभी कॉलेज। तो आपका पैरामेडिकल का भी सेम इशू हुआ था, आपका दूसरी लिस्ट आ रखी थी सेम। जो आपका ये बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था तो वहाँ पे सामने आपका परसेंटेज देखने को मिल रहा है। तो one three six eight last number था यू आर का, जहाँ पे आपको ओपन राउंड में मिला है। तो हम चेक करेंगे कि like one three six eight जो लास्ट नंबर था वो आपका यू आर का था क्या। वन थ्री सिक्स एट के बाद one six one three six nine और वन थ्री सेवन ज़ीरो भी है। ये दो बच्चों ने अभी पार्टिसिपेट नहीं किया होगा, वरना इनको भी मिल जाता।